हेलो डियर स्टूडेंट्स, मैं अजय चौरसिया आपका अपने YouTube channel maths by Ajay Chaurasia में स्वागत करता हूं। पिछली वीडियो में आपने conic section का पहला topic circle doctor Harswaroop Sharma ji की बुक से एक्सरसाइज 10A मैंने आपको पिछली वीडियो में करा दिया था। आज उसी कंसेप्ट circle में एक्सरसाइज 10B हम स्टार्ट करते हैं। एक्सरसाइज 10B को शुरू करने से पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और सभी प्यारे छात्र हमारे इस वीडियो को देखें, अपने दोस्तों को शेयर करें, लाइक करें और कमेंट ज़रूर करें। तो देखिए बेटा, सबसे पहले आपको मैंने जो एक्सरसाइज 10A में एक सूत्र बताया था, जैसे यदि इसका केंद्र h, k हो और इसकी परिधि पर कोई एक बिंदु xy हो, तो ये आपका r कहलाता था। तो वृत्त का समीकरण था x minus H का वर्ग प्लस y minus के का वर्ग is equal are वर्ग। ठीक है बेटा, अब कोई वृत्त अंतःखंड रूप में दिया हो, देखो अंतःखंड को समझिए, जैसे बेटा ये वृत्त है और यहाँ पर ये अक्षों से इस तरह कट कर रहा है, बहुत ध्यान समझिए। अब ये जैसे मूल बिंदु से गुजर हो सकता, थोड़ा बाहर साइड से भी हो, जैसे मान लो एक वृत्त इस तरह का है, इस तरह से गुजर रहा है, ठीक है। तो ये जो कट पोर्शन होता है यह कहलाता अंतःखंड। तो अंतःखंड के आगे हम चर्चा करेंगे, यह अंतःखंड होता है, ठीक है। तो अंतःखंड में जैसे ये भाग होता है, आगे हम सीखेंगे ये भी जी स्क्वायर माइनस सी, और जो ये भाग होता है 2f square minus सी। अब ये जी एफ क्या होते हैं, तो एक वृत्त का नया समीकरण आता है, वृत्त का समीकरण, ठीक है। ये जो वृत्त का समीकरण है x square plus y square plus 2gx plus 2fy और प्लस सी बराबर 0। जब ये आपका समीकरण था तो आपका केंद्र यह था और त्रिज्या आर थी। जब यह समीकरण होगा तो आपका केंद्र माइनस जी और माइनस एफ होगा, ठीक है। यहाँ देखिए सूत्र में माइनस था तो h, k था प्लस में, यहाँ पे सूत्र में प्लस है तो केंद्र माइनस में, और त्रिज्या जो है आपका, त्रिज्या जिसको हम आर से डिनोट करते हैं, आर या कुछ बुक्स में ए दिया हुआ, तो under root g square plus f square minus c, यह सूत्र हमको ध्यान रखना, g square plus f square minus c। तो यहाँ पर जो ये अब आपको नया समीकरण मिला हुआ है, यह एक्सरसाइज 10B में अप्लाई होगा। तो देखो बेटा, एक्सरसाइज 10B का सबसे पहले इन्होंने पहला क्वेश्चन ये दिया है कि वृत्त x square plus y square plus 2gx plus 2fy plus c बराबर 0, ठीक है। और इन्होंने ये कहा है कि इसका केंद्र और त्रिज्या, तो चूंकि यही बात लिखी है बेटा, तो केंद्र ये हो गया, यही आपका पहला क्वेश्चन हो गया, त्रिज्या ये हो गई, ठीक है, नीचे लिखा हुआ है। दूसरे क्वेश्चन की बात करें, दूसरे क्वेश्चन में दिया हुआ है x square plus y square minus 2ax plus 2by और प्लस का b square is equal 0। तो सबसे पहले बेटा मुझे यही मूल समीकरण से, यानी कि जब भी आप क्वेश्चन को हल करेंगे तो इस तरह gx 2fy plus c बराबर 0 से तुलना करने पर आपको इससे कंपैरिजन करना है, तुलना करने पर, ठीक है बेटा। जब आप तुलना कर लेंगे तो देख रहे हैं ये आपका x है और यहाँ x है, तो 2g के स्थान पे -2a है, 2g आपका -2a है और 2f के स्थान पे 2b है प्लस का, और c के स्थान पे b square है। जब भी इस तरह का समीकरण आए तो आप सबसे पहले कंपैरिजन करेंगे, तो g बराबर हो गया -a, f बराबर हो गया b और c बराबर b square रखा है। तो बात करते हैं केंद्र की, केंद्र हमारा होता -g minus f, तो माइनस करेंगे प्लस हो जाएगा और ये माइनस एफ तो माइनस हो गया। बात करते हैं त्रिज्या की, तो त्रिज्या r बराबर अंडर रूट जी स्क्वायर, तो इसका वर्ग ए स्क्वायर हो जाएगा प्लस एफ स्क्वायर और माइनस सी, यही लिखा है तो माइनस बी स्क्वायर, ये कट गया, यहाँ अंडर रूट खत्म, तो त्रिज्या कितना हमारा आ गया ए। ठीक है बेटा, बिल्कुल सिंपल है। आगे देखिए ये 1 से लेकर 6 तक सेम क्वेश्चन है। सातवें क्वेश्चन को थोड़ा सा देख लीजिएगा क्योंकि सातवां थोड़ा सा अलग स्टाइल का है। यहाँ दे दिया 2x square plus 2y square minus 3x plus 5y और माइनस 7 is equal 0। ठीक है बेटा, तो सबसे पहली बात ये देखिए, मैंने कहा कि 6 तक एक जैसे हैं, यहाँ पर x square और वाई स्क्वायर का गुणांक डबल दे दिया। मूल समीकरण जो हमारा होता है उसमें एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर का गुणांक सिंगल है, तो आपको सबसे पहले वैसा ही बनाना है, तो 2 का दोनों ओर भाग दे दो, तो x square plus y square minus 3/2 x plus 5/2 y और माइनस 7/2 बराबर 0। ठीक है बेटा, सिंपल। अब आप ये जो स्टैंडर्ड समीकरण होता है इससे आप नीचे लिखोगे तुलना करने पर, ध्यान देना हम तुलना करेंगे, आपको नीचे लिखना है तुलना करने पर, किससे, वो समीकरण लिख देना है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे समीकरण लिख देना और तुलना करने पर, तुलना करने पर जब आप तुलना करेंगे तो देखो जी एक्स 2g बराबर क्या दिया माइनस 3/2, ठीक है, 2f बराबर क्या दिया 5/2 और c बराबर दिया माइनस 7/2, सिंपल। तो देखिए बेटा g बराबर हो गया माइनस 3/4, f बराबर हो गया 5/4 और c हमारा दिया हुआ है। तो अब बात करते हैं केंद्र की।
केंद्र होता है माइनस जी माइनस एफ, तो ये प्लस का 3/4 और माइनस का 5/4, ये हमारा क्या आ गया, केंद्र। बात करते हैं त्रिज्या की। ये क्वेश्चन सिर्फ इसलिए लगाया है कि बाकी तो एक जैसे हैं, यहाँ पे गुणांक जब अलग दिया है तो सबसे पहले जो मूल समीकरण, यहाँ पे कौन सा समीकरण लिखना है, x square plus y square plus 2gx plus 2fy plus c equal 0 से तुलना करने पर, तो त्रिज्या जो आपका आर निकलेगा अंडर रूट जी स्क्वायर। अब देखो बेटा जी का मान ये है माइनस 3/4, तो 9/16 हो गया g square plus f square, ये हो गया आपका 25/16 और माइनस सी, तो सी का मान है माइनस 7/2, तो प्लस का 7/2 हो जाएगा। एलसीएम 16 आ गया, देखो बेटा 16, ठीक है, यहाँ हो गया 9 प्लस 25 और प्लस 8 7 56, क्लियर। देखो बेटा 8 बार भाग जाएगा, अंश में हो गया आपका 6 5 11 9 20 2 5 2 7 2 9 और बटे 16, ठीक है बेटा। तो अब देखो बेटा इसके गुणनखंड कर दो तो <clears throat> आपका ये त्रिज्या आ गई, इसमें से जो बाहर निकले वो निकाल लीजिएगा। बात समझ गए, सिंपल सा है, जैसे 90 है, 90 को आप फैक्टर कर लीजिएगा, कुछ बाहर निकल आएगा, ठीक है। उसके बाद 16 का वर्गमूल 4 हो गया तो 4 बाहर, तो जो भी आपका फैक्टर कर सकते हो। कहने का अर्थ ये है, समझाने का उद्देश्य ये है, यदि गुणांक 2 3 4 5 कुछ दिया है तो आप सबसे पहले उस संख्या का भाग दे दीजिएगा। तो ये आज के इस वीडियो में वृत्त की शुरुआत कर दी और इस तरह के क्वेश्चन किस तरह लगाते हैं आपको बता दिया है। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।